गुड इवनिंग, एक बार फिर हम आए हैं वीडियो पे। प्रीवियस और हमको जो देना है एक्स्ट्रा, हमको और कुछ क्वेश्चंस बचा हुआ उस क्वेश्चन को फिर डाल रहे हैं। और दिन में मौका नहीं मिला था देने का, और फिर से उसी जोश के साथ आप लोग फिर से देख लीजिए उसको। आज मैक्सिमम जितना हो पाएगा अभी देंगे, अभी और सवेरे तक में पूरा का पूरा हम वीडियो डाल देंगे। 28 क्वेश्चंस प्लस 22 क्वेश्चंस, पहले का 51 क्वेश्चंस मैंने डाला है। इसके बाद हम फिर आज वो क्वेश्चन नंबर 1 से शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 वर्क एनर्जी का दे रहे थे। एक वर्क एनर्जी का काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उस पावर से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो थोड़ा हम देख लें यहाँ पे। एक फिर question, very very important question, और पहले ही लिख देता हूँ यहाँ पे। पहला है कि एक मशीन है जो 100 केजी वाटर को 10 मीटर की ऊंचाई तक फेंकता है। 100 केजी वाटर को 10 मीटर, एक मोटर है, एक मोटर, ए मोटर, एक मोटर, ए मोटर जो है, एक मोटर 100 किलोग्राम पानी को 10 मीटर की ऊंचाई तक, तक 10 सेकंड में या 5 सेकंड में, 5 सेकंड में फेंकता है। ठीक है। और यदि मशीन की, यदि मोटर की दक्षता 60% हो, इफिशियंसी ऑफ मशीन, यदि मोटर की इफिशियंसी, इफिशियंसी मतलब क्या होता है? इफिशियंसी मतलब दक्षता। यदि मोटर की दक्षता 60% हो तब मोटर का सामर्थ्य क्या है या मोटर की शक्ति क्या है? Very very important question. Motor की शक्ति क्या है, ध्यान देना यहाँ पे क्वेश्चन क्या है। ए मोटर, एक मोटर जो है 100 केजी पानी को 10 मीटर की ऊंचाई तक छोड़ता है 5 सेकंड में। और यदि मोटर की इफिशियंसी 60% है तो मोटर की दक्षता क्या है, यहाँ पे दिया हुआ तुम्हारा G equal to ten metre per second square. गौर करो इस पर, पावर की बात आ रही है तो पावर क्या होता है, डब्ल्यू बटा टी। लेकिन यहाँ पे याद रखना कि दक्षता दी हुई है, तो जब दक्षता की बात करेंगे तो इफिशियंसी होता है power output by power input, यही होता है। तो जब मोटर की शक्ति के बारे में पूछा जाए तो पावर इनपुट निकालते हैं, तो सीधा सा पावर इनपुट निकाल लो। पावर इनपुट <clears throat> जैसे ही मोटर की शक्ति की बात की जा रही है तो क्या निकालेंगे, इनपुट, ये होगा हमारा पावर आउटपुट बटा इफिशियंसी। तो चूँकि तुम्हारा यहाँ पे क्या है, ऊंचाई तो फिर डब्लू बाई टी होता है, पावर का डब्लू बाई टी, तो पावर ऊंचाई तक जा रहा है तो मतलब उसका पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगा। <clears throat> यहाँ पे लिखेंगे W by T into eta, power का वैल्यू। यहाँ क्या हो जाएगा हमारा एम जी एच बटा टी इंटू ईटा। फिर चलो मास कितना है, एक सौ के जी पानी। फिर तुम्हारा जी कितना है, दस है, कितनी ऊंचाई तक है, दस मीटर तक है, दस मीटर। और टी कितना है हमारा, पाँच सेकंड के लिए है। और फिर तुम्हारा ईटा सिक्सटी परसेंट। बस हमारा क्वेश्चन बन गया, यही हमको लिखना था। फिर आगे बढ़ो, यहाँ पे लिख देंगे hundred into ten into ten by five into sixty percent को क्या लिखोगे, इस सिक्सटी परसेंट को हम लोग थ्री बटा फाइव लिख देते हैं, दिक्कत नहीं है। तो थ्री बटा फाइव इंटू फाइव कर दो ऊपर करो, फाइव और फाइव कैंसिल हो गया, तो एक हज़ार गुना दस हज़ार बटा तीन हो गया, टेन थाउजेंड बटा थ्री बाट हो गया हमारा, किसका वैल्यू हो गया, ये हमारा मशीन की दक्ष, ये इनपुट हो गया, मशीन का सामर्थ्य कितना है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें फिर एक बार देखो कि हमने कहा कि मशीन की दक्षता क्या है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बार बार बोल रहे हैं इसको, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो सीधा सा हमने इनपुट निकाला, ईटा निकाला, पावर आउट आउटपुट बटा पावर इनपुट। इनपुट निकालो, जब दक्षता की बात की जा रही तो हम क्या निकालेंगे, हम इनपुट निकालेंगे। इनपुट होता है आउटपुट बटा ईटा, डब्लू पावर का क्या होता है, डब्लू बाई टी। ये डब्लू है क्योंकि नीचे से ऊपर जा रहा है तो वर्क डन क्या होगा, यहाँ पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगा, एम जी एच बटा टी होगा इंटू ईटा। एम कितना है एक सौ, जी दस लिया है यहाँ पे लिखा हुआ है दस, और एच है दस मीटर की हाइट है पाँच, sixty percent efficiency. Sixty percent हम क्या लिख सकते हैं, थ्री बाई फाइव, यहाँ पे थ्री दो, फाइव ऊपर चला जाएगा, फाइव फाइव कैंसिल हो गया, ten thousand by three watt हो गया। चौबीस का आंसर आता है, किलो वाट में भी ला सकते हैं। फिर यहाँ पे सेकंड नंबर क्वेश्चन इसमें आता है कि कॉफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन, निष्कृति गुणांक ई का मान पूर्ण प्रत्यास्थ टक्कर के लिए क्या होता है। ई का मान पूर्ण प्रत्यास्थ टक्कर के लिए, पूर्ण प्रत्यास्थ टक्कर के लिए ई का मान, टक्कर के लिए याद रखना क्वेश्चन देगा यहाँ पे, perfectly elastic collision, perfectly elastic collision के लिए ई का मान पहला वन देगा, फिर तुम्हारा दूसरा जीरो देगा, तीसरा हमारा देगा लेस देन वन, या ये दे देगा तुमको टू देगा, चौथा देगा नन ऑफ these. तो परफेक्टली इलास्टिक कॉलिजन के लिए हमारा ई का मान कितना होता है, वन होता है। और थर्ड हमारा होता है कि, कि पूर्ण अप्रत्यास्थ टक्कर के लिए, पूर्ण अप्रत्यास्थ के लिए हमारा ई जीरो होता है। ये भी क्वेश्चन तुम्हारा ये बन गया तुम्हारा question number three. Question number one है, क्वेश्चन नंबर टू है, क्वेश्चन नंबर थ्री। वर्क से यदि इतना करके हम आते हैं, उस दिन मैंने बताया था कि कंजर्वेटिव फोर्स निम्नलिखित में से कौन है, मैंने बोला था work done by conservative force. तो ये बातें हमारे सामने आई। पावर के रिस्पेक्ट में यदि कुछ निकालना होगा तो ये question maximum cases, hundred percent cases ऐसे क्वेश्चन आते हैं। आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है।
इसको नोट कर लो। कुछ ग्रेविटेशन से संबंधित क्वेश्चन डालते हैं। ग्रेविटेशन, उसको देखो कि ग्रेविटेशन से संबंधित क्वेश्चन कुछ इंपॉर्टेंट जो पार्ट है उसको हम लगातार कर रहे हैं। ग्रेविटेशन पार्ट का देखो क्वेश्चन नंबर फोर की बात कर रहे हैं। सबसे पहला कि जी का मान अधिकतम कहाँ होता है? जी का अधिकतम मान, maximum value of G, G का अधिकतम मान that is लिखेंगे मैक्सिमम वैल्यू ऑफ जी, ये होगा पोल पे। आंसर क्या होगा इसका? पोल पर, ध्रुव पर। जी का मैक्सिमम वैल्यू ध्रुव पर होता है, याद रखना इस चीज़ को। और ये वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा ये भी पूछता है। क्वेश्चन पाँच पे चले जाते हैं। जी का मिनिमम वैल्यू, जी का मिनिमम वैल्यू न्यूनतम मान, तो मिनिमम वैल्यू लिखेंगे कहाँ पे? इक्वेटर पर, इक्वेटर पर मतलब विषुवत रेखा इसको बोलते हैं, विषुवत रेखा। फिर चलना, हमने क्या कहा यहाँ पे कि जी का अधिकतम मान कहाँ होता है? ध्रुव पे होता है। मिनिमम वैल्यू कहाँ होता है? विषुवत रेखा पे होता है। अर्थ के सेंटर पे जान लो जीरो होता है, जी का मान अर्थ के सेंटर पर जीरो होता है। एक आध क्वेश्चन इसके रिस्पेक्ट में, जैसे क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये क्वेश्चन नंबर फाइव था तुम्हारा, क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात कर दें, इसी ग्रेविटेशन से संबंधित क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं। अर्थ यदि तेज घूमना शुरू कर दे, पृथ्वी यदि तेज घूमना शुरू कर दे तो जी का मान बढ़, बढ़ता है, सॉरी नहीं घटता है। अर्थ यदि तेज घूमना शुरू करे तो जी का मान क्या होता है? घटता है, याद रखना इस चीज़ को। इसमें पृथ्वी यदि तेज घूमना शुरू करे, पृथ्वी यदि तेज घूमना शुरू करे, रैपिड मोशन घूमना शुरू कर दे, तब क्या होता है? तब सीधा लिखेंगे कि जी डिक्रीज करता है। ये संकेत क्या है? नीचे की तरफ आया तो जी डिक्रीज करता है। एक और याद रखना, जी बहुत कम की, जी बढ़ता कभी नहीं है। एक चीज़ याद रखना कि पोल पे मैक्सिमम होता है और विषुवत रेखा पर मिनिमम होता है। जी कभी नहीं बढ़ता है, जी केवल घटता ही घटता है। एक केस यदि देगा कि यदि पृथ्वी रुक जाए, पृथ्वी अपनी गति बंद कर दे, तब वहाँ जी पे ज़्यादा होता है, जी ज़्यादा हो जाता है, पृथ्वी अपनी गति बंद कर दे। फिर क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलो, पलायन वेग, पलायन वेग का मान अर्थ पर कितना होता है? पलायन वेग याद रखना ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पर सेकंड। पलायन वेग का मान अर्थ कितना होता है, बराबर पूछता है इस क्वेश्चन को।
एक क्वेश्चन है कि पलायन वेग जो है ना वो फेंके गए कोण पे निर्भर नहीं करता है। सीधा ये लिखेंगे यहाँ पे कि does not depend upon angle of projection, फेंके गए कोण पर निर्भर नहीं करता। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, फेंके गए कोण पर निर्भर नहीं करता है, कोण पर निर्भर नहीं करता है। याद रखना इसको कि हमारा जो पलायन वेग है फेंके गए कोण पर निर्भर नहीं करता है। इतना चीज़ जान लो ग्रेविटेशन से संबंधित, एक एक क्वेश्चन इसमें फंसेगा तुम्हारा, इसको जान लो, ठीक है। इसके बाद थोड़ा हम प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर की तरफ चल रहे हैं, उसमें कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो काफ़ी काफ़ी प्रत्येक एग्जाम में हमने देखा थे इस क्वेश्चन को। जैसे हम इलास्टिसिटी की बात करते हैं तो इलास्टिसिटी का कुछ पार्ट है उसको देख रहे हैं तुरंत। इलास्टिसिटी ये क्वेश्चन देख लिया होगा। जी का अधिकतम मान पोल पे होता है, मिनिमम इक्वेटर पे होता है। अर्थ तेज घूमना शुरू कर दे, जी घटेगा। पलायन वेग अर्थ के सरफेस पे इतना, फेंके गए कोण पर पलायन वेग का मान निर्भर नहीं करता है। फिर चलो क्वेश्चन नंबर एट, क्वेश्चन एट की बात करो, एक मिनट। क्वेश्चन एट, एट की बात करो, जैसे इलास्टिसिटी का कुछ पार्ट है, प्रत्यास्था का, इलास्टिसिटी का कुछ क्वेश्चन, जैसे तुम्हारा <clears throat> स्ट्रेस कैसी क्वांटिटी है, स्ट्रेस है, स्ट्रेस को क्या कहते हैं, इसको हम लोग प्रतिबल बोलते हैं। प्रतिबल, प्रतिबल क्या है, वेक्टर है, स्केलर है, टेंसर है, तो प्रतिबल टेंसर है, याद रखना, बार बार आता है। प्रतिबल क्या है, प्रतिबल टेंसर है, T E N S O R, Hindi में इसको ऐसे लिखा जाता है, टेंसर करके लिखते हैं। प्रतिबल क्या है, टेंसर है, ना स्केलर है ना वेक्टर, इसको स्ट्रेस लिखा है मैंने, स्ट्रेस। हमने कहा प्रतिबल कैसा है, ये टेंसर है, ये ना वेक्टर है और ना स्केलर है प्रतिबल। थोड़ा सा क्वेश्चन नंबर नाइन पे चले जाते हैं। Question number nine, question number nine में एक पार्ट इसमें आ रहा है, इसमें कह रहा है कि ये तुम्हारा यदि एक तार है, एक तार, एक वायर है, एक तार है जिसका यंग प्रत्यास्था गुणांक कितना है, एक तार का Young, Young modulus of elasticity, Young प्रत्यास्था गुणांक, गामा है, तथा इसको कहते हैं Young modulus of elasticity, English इसकी है Young's modulus of elasticity, modulus gamma है, तथा स्ट्रेस, स्ट्रेस मतलब प्रतिबल, तो प्रतिबल एस है, प्रतिबल क्या है, एस है। तो प्रति एकांक आयतन में संचित ऊर्जा का मान, प्रति एकांक आयतन में संचित ऊर्जा, संचित बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, संचित ऊर्जा का मान लिखते हैं कि energy stored, energy stored per unit volume. दो तरीका इसमें हम बता देंगे तुमको। वैसे इस पर जाओगे तो सीधा एस स्क्वायर बटा टू गामा होता है, ये सीधा यदि रट लेते हैं हम तो S square by two gamma होता है। को कैसे, प्रति एकांक आयतन में जो ऊर्जा होती है ना, half into stress into stress होता है, प्रतिबल गुना विकृति होता है, स्ट्रेस गुना स्ट्रेन होता है। अब ये चीज़ बताता हूँ कि हमारा गामा क्या होता है, गामा हमारा होता है स्ट्रेस बटा स्ट्रेन, गामा हमारा स्ट्रेस बटा स्ट्रेन होता है। तो तुमको दिया हुआ क्या है, स्ट्रेस दिया हुआ है, ध्यान देना, लिखेंगे हाफ इंटू एस, स्ट्रेन का वैल्यू निकालो यहाँ से। यहाँ देखो स्ट्रेन क्या होगा हमारा, स्ट्रेन होगा स्ट्रेस बटा गामा। यहाँ लिख दो स्ट्रेन की जगह पे क्या लिखोगे, ये लिख देंगे स्ट्रेस बटा गामा। स्ट्रेस तो एस तुम्हारा है, तो आधा गुना एस गुना एस बटा गामा करो, S square by two gamma. मैंने पहले ही बोला था कि इसका वैल्यू क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट, बोलो कितना, तो बहुत ज़्यादा ये क्वेश्चन पूछता है। <coughs> एनर्जी स्टोर्ड पॉइंट वॉल्यूम, प्रति एकांक आयतन में संचित ऊर्जा का मान S square by two gamma. और यहाँ पे फिर आगे देखते हैं, यदि ये एक ये कह दे कि यदि तुम्हारो तुमको इफ स्ट्रेन तुमको पता हो, यदि स्ट्रेन एस हो तब यू क्या होगा। अब देखना ध्यान से, फिर यू की बात करते हैं, हाफ गुना स्ट्रेस गुना स्ट्रेन, यहाँ पे चलो हाफ इंटू यहाँ से स्ट्रेस निकालो, तो यहाँ से यदि हम स्ट्रेस निकालते हैं तो क्या होगा, यहाँ पे गामा गुना स्ट्रेन। तो स्ट्रेन यहाँ पे देखो स्ट्रेस को क्या लिखोगे, ये हाफ है, यहाँ पे लिखेंगे गामा गुना स्ट्रेन गुना स्ट्रेन। स्ट्रेन कितना तुम्हारा है, यहाँ पे स्ट्रेन को एस दे देते, एस गुना एस करो, गामा यहाँ पे है तो gamma S square by two, ये दोनों याद कर दो। हमने कहा कि यदि प्रतिबल दिया हुआ तब ऊर्जा S square by two gamma, यदि विकृति दी हुई हो तब ऊर्जा gamma S square by two, क्योंकि कितना इंपॉर्टेंट है तो आने वाला क्वेश्चन है, ये पूछता है, बार बार पूछता है इसको, ध्यान से देखो, इस दोनों क्वेश्चन को ध्यान से देखो।
चलो इसकी कहानी यहीं तक रहेगी। फिर इसमें हम थोड़ा सा आगे सरफेस टेंशन की तरफ जा रहे हैं। सरफेस टेंशन वहाँ पे देखना, सरफेस टेंशन का जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, उसकी बात कर देते हैं। सरफेस टेंशन में क्वेश्चन शायद ये 9 हो गया था। क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ चलो। क्वेश्चन नंबर 10, ताप बढ़ाने पर पृष्ठ तनाव घटता है। यहाँ याद रखना, ऑन इंक्रीजिंग टेम्परेचर, ताप बढ़ाने पर पृष्ठ तनाव, पृष्ठ तनाव, इसको लिखेंगे सरफेस टेंशन, याद रखना। ऑप्शन में रहेगा बढ़ता है, घटता है, कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, इनमें से कोई नहीं, तो लिखेंगे यहाँ पे घटता है। ताप बढ़ने पे पृष्ठ तनाव घटता है, याद रखना इसको, बहुत इंपॉर्टेंट, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि ताप बढ़ने पे पृष्ठ तनाव पे क्या असर पड़ता है, पृष्ठ तनाव घटता है। थोड़ा क्वेश्चन नंबर 11 पे चले जाएं, क्वेश्चन नंबर 11 की बात करते हैं। आज का 11वां क्वेश्चन है। तो इसी सरफेस टेंशन से संबंधित एक क्वेश्चन हम और बोलते हैं। इसमें तुमको सीधा सा एक देगा कि अतिरिक्त दाब, साबुन के बुलबुले का अतिरिक्त दाब क्या होता है। सोप बबल, साबुन के बुलबुले का अतिरिक्त दाब की बात कर रहे हैं। साबुन के एक्सेस प्रेशर, इसको क्या कहते हैं, excess pressure of soap bubble, excess pressure of a soap bubble. तो सोप बबल की अत-, का अतिरिक्त दाब सीधा क्वेश्चन देगा कि टू टी बटा R, four T by R, three T by R, none of this. तो सीधा से यहाँ पे क्या मारोगे, फोर टी बाई आर, सीधा, वेरी इंपॉर्टेंट। बूंद की बात करेंगे फॉर ड्रॉप, फॉर ड्रॉप की बात करेंगे बूंद के लिए, ये ड्रॉप में हमारा अगर क्वेश्चन नंबर 12 हो जाएगा तुम्हारा ये। फॉर ड्रॉप की बात करेंगे तो इसमें एक्सेस प्रेशर पी लिख देना ड्रॉप के लिए, बूंद के लिए, या ऐसा भी बोल सकता है, इस बूंद को एक और रूप दे सकता है कि पानी के अंदर बुलबुला, वो भी बूंद ही होता है, इसमें कंफ्यूज नहीं करना। बूंद को दूसरा नाम क्या देता है, इस ड्रॉप को या बूंद को दूसरा नाम क्या देता है, दूसरा नाम देता है पानी के भीतर बुलबुले की भी बात करते हैं, पानी के भीतर बुलबुला की बात करते हैं। तो ये जो प्रेशर होता है ना ड्रॉप के लिए टू टी बटा होता है, ओनली, ओनली वन लेयर।
जब हम सोप बबल की बात करेंगे तो एक्सेस प्रेशर क्या होगा, फोर टी बी आर. जब हम ड्रॉप की बात करेंगे तो क्या होगा, टू टी बी आर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हमारा। इसके बाद एक और क्वेश्चन की तरफ जाना, क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात कर लो। इसमें हमारा एक चीज़ होता है तुम्हारा स्पर्श कोण होता है, तो कहेगा कि शुद्ध पानी और ग्लास के बीच का स्पर्श कोण, यहाँ लिख देंगे शुद्ध पानी, प्योर वाटर, शुद्ध पानी तथा कांच, कांच या ग्लास, इसको इंग्लिश में बोलते हैं ग्लास के बीच स्पर्श कोण, स्पर्श कोण थीटा जो जीरो डिग्री होता है, याद रखना। शुद्ध पानी और ग्लास के बीच, शुद्ध पानी ग्लास और शुद्ध पानी का ग्लास, शुद्ध पानी तथा लिख देना, शुद्ध पानी तथा कांच के बीच स्पर्श कोण कितना होता है, जीरो होता है। और इसी में क्वेश्चन नंबर थर्टीन जोड़ते हैं, या इसे रहने दो, दूसरा पार्ट इसी का कहेगा कि पारा और ग्लास के बीच एच जी तथा कांच के बीच एच टी तथा कांच के बीच थीटा या स्पर्श कोण, ये हमारा 135 डिग्री होता है। कहीं कहीं तुमको 140 डिग्री लिखा होता है, ये बोल रहे हैं, इसको थोड़ा सा मेंटेन करना बात को। हमने बोला कि कहीं कहीं 140 डिग्री लिखा रहता है, लेकिन 140 रहेगा तो 35 नहीं देगा ऑप्शन में तुमको। तो याद रखना कि शुद्ध पानी और कांच के बीच का स्पर्श कोण जीरो डिग्री और एच डी तथा कांच के बीच का 135 डिग्री होता है। क्लियर? आगे बढ़ें इसी रो में। चलो ये क्वेश्चन फोर्टीन की तरफ जा रहे हैं, चौदह number question, question fourteen, question number fourteen यहाँ पे चलना। एसेंट ये चीज़ दे देगा तुमको कि एसेंट फार्मूला, एक एसेंट फार्मूला में तुम्हारा है कि कैपिलर केशिका नली में द्रव के का ऊपर चढ़ने का सूत्र। यहाँ पे सीधा हमारा है केश नली में या कैपिलर ट्यूब, केश नली में द्रव का ऊपर चढ़ना, ऊपर चढ़ना। तो इसके लिए जो है कि ये capillary tube, rise of liquid in capillary tube, rise of liquid in a capillary tube, in a capillary tube. ये सीधा सा है कि हमारा एच बराबर होता है टू टी कॉस थीटा बटा आर रो जी, याद रखना। तो यहाँ पे एक रिलेशन जो हमारा आता है, इसको इसलिए कुछ क्वेश्चन बना रहे हैं हम, इसमें आता है कि कौन सत्य है, which of the one true, कौन सत्य है। यहाँ क्वेश्चन देगा, पहला दे दिया एच आर बराबर नियतांक या नियत, या इसको कांस्टेंट बोल देंगे नियत, या तुम्हारा दूसरा है under root H R equal to नियतांक, तीसरा दे दिया तुम्हारा एच रूट आर बार नियतांक, चौथा दे none of this, none of पूछता है question, none of this. Option हमारा ये हो जाएगा, जूडिन्स लॉ इसको कहते हैं। कौन सा लॉ ये हमारा है? ये जो एच इन्वर्सली प्रोपोर्शनल आर है, इसको हम लोग क्या कहते हैं? जूडिन्स लॉ, जूडिन का नियम। इसको क्या बोलेंगे हम लोग? इसको बोलेंगे जूडिन का नियम बोलेंगे। याद रखना इस चीज़ को, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी है। जितना भी बता रहे हैं तो most expected question for twenty fourth, चौबीस तारीख के लिए मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन बता रहे हैं, तो याद रखना कि इसमें कौन सा कांस्टेंट है, कौन सा सही है, तो हमारा कौन सा सही है, एच आर बराबर नियतांक। याद रखिएगा इस चीज़ को। एक इस टाइप का क्वेश्चन यदि बोलोगे कि सर क्या ये पूछता है कि द्रव कितना ऊपर चढ़ेगा, बहुत ही कम पूछता है। यदि पूछेगा तो क्या जाएगा मेरा, two T cos theta rho g दे देंगे। लेकिन ये याद रखना, ये हमारा पाइप का की त्रिज्या है, किसकी त्रिज्या है? लेकिन एक चीज़ याद रखना, यदि हमारा मिनिस्कस की त्रिज्या हो तो उस केस में हमारा एच जो होता है ना, टू टी बटा आर रोजी होता है, इसमें थीटा नहीं लगता, याद रखना। ये किसकी त्रिज्या है? मिनिस्कस की त्रिज्या। मिनिस्कस पता होगा आपको, मिनिस्कस की त्रिज्या हमारा है। अब यहाँ पे एक और सवाल उठ गया कि हमारा एक ये है, एक ये है, ये मिनिस्कस की त्रिज्या दी हुई है तो इसमें को थीटा नहीं लगेगा, स्पर्श कोण की जरूरत नहीं है। यदि हमारा पाइप की त्रिज्या की बात आएगी तो स्पर्श कोण की जरूरत है। इतना इसमें कर देते हैं हम लोग, इससे ज़्यादा नहीं, काफ़ी हो गया। उसके बाद हम लोग थोड़ा सा पार्ट, थोड़ा सा विस्कोसिटी की तरफ चला, विस्कोसिटी की तरफ चले और ये क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हमारा होगा, question number fifteen, question number fifteen की तरफ चल रहे हैं। यहाँ पे जा रहे हैं विस्कोसिटी, ताप बढ़ाने से द्रव की विस्कोसिटी घटती है, याद रखना। फिर से वहीं पे पहुँचे, ताप बढ़ने, बढ़ाने पर, ताप बढ़ाने पर द्रव लिखना, द्रव की श्यानता, श्यानता को क्या कहते हैं? श्यानता को हम लोग विस्कोसिटी बोलते हैं। हमने कहा ताप बढ़ाने पे द्रव की श्यानता, लिक्विड की विस्कोसिटी ये दे देंगे, बढ़ती है नहीं घटती है, सॉरी घटती है, याद रखना इसको, बहुत इंपॉर्टेंट है हमारा। ताप बढ़ाने पे द्रव की श्यानता घटती है। और इसी में, और इसी में एक और जोड़ देते हैं, गैस की श्यानता बढ़ती है। गैस की विस्कोसिटी या श्यानता क्या होता है, ये लिख देते हैं इसे, ये बढ़ती है, समझ जाओगे। ये घटती है मतलब ये लिख देते हैं, अब बढ़ती है मतलब एरो ऊपर कर दिया। ताप बढ़ाने पे श्यानता क्या होता है, द्रव का घटना है, और गैस के लिए क्या है, बढ़ना है। इसमें क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे चलो। सिक्सटीन में एक क्वेश्चन तुम्हारा है इसमें कि ए भी बराबर कांस्टेंट, एक पाइप में पाँच सेंटीमीटर रेडियस वाले एक पाइप में एक गैस दस लीटर प्रति सेकंड या, या द्रव दस लीटर प्रति सेकंड के रेट से बह रहा है। लिखते हैं कि पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक पाइप में त्रिज्या को रेडियस कहते हैं, जो इंग्लिश वाले हो इसको जाना रेडियस कहते हैं। हमने कहा कि पाँच सेंटीमीटर रेडियस वाले एक पाइप में तेल दस लीटर प्रति सेकंड की दर से बह रहा है, दर से बह रहा है। ये समझ रहे हो, इंग्लिश वाले शायद समझता होगा कि टेन लीटर पर फ्लोइंग, फ्लोइंग रेट ये है हमारा, बह रहा है मतलब कि इज फ्लोइंग, इज फ्लोइंग, ये बह रहा है, याद रखना। कह रहा है कि वेग क्या है, वेलोसिटी पूछ रहा है, वेलोसिटी ऑफ ऑयल, तेल का वेग क्या है। पहले एक चीज़ समझ रहा, पाँच सेंटीमीटर रेडियस वाले एक पाइप में तेल दस लीटर पर सेकंड के रेट से फ्लो कर रहा है, तो कह रहा है कि वेलोसिटी ऑफ ऑयल क्या है। एक चीज़ बताओ, हमने ए भी बराबर लिखा था D V by D T, एक फार्मूला हमारा होता है। ए को क्या लिखोगे, ये लिखेंगे पाई आर स्क्वायर गुना भी, ये कितना तुम्हारा है, ये दस लीटर पर सेकंड है। एक कम करो कि एक लीटर कितना होता है हमारा, दस पर तीन सेंटीमीटर क्यूब होता है। ये दस पर तीन एक सेंटीमीटर कितना, दस पर माइनस छः मीटर क्यूब होगा। आगे चलेंगे तो दस पर माइनस तीन मीटर क्यूब हो जाएगा। कुछ करेंगे नहीं, यहाँ पे हमारा पाई है, आर तुमको दिया हुआ है, आर कितना है, पाँच सेंटीमीटर है, तो पाँच सेंटीमीटर को मीटर में चेंज कर दो, लिखेंगे पाँच गुना दस पर माइनस दो इसका स्क्वायर गुना भी, और दस गुना लीटर को देखो कितना चेंज किया, दस पर माइनस तीन, दस पर माइनस तीन, तो यहाँ पे लिखेंगे पाई गुना पच्चीस गुना दस पर माइनस चार गुना भी बराबर दस पर माइनस दो। यहाँ पे निकालो इसको, यहाँ भी निकाल लेते हैं, भी क्या हो जाएगा, देखो इधर आएगा उस साइड में, यहाँ पर होगा हमारा दस पर माइनस दो बटा लिख दो pi, pi into twenty five into ten पर माइनस फोर कर देंगे। समझ रहे हो बात को? तो इस फोर को ऊपर लेके जाओ, इसको ऊपर लेके जाओगे तो प्लस फोर हो जाएगा, ये होगा एक सौ, तो यहाँ लिखेंगे सौ बटा पाई गुना पच्चीस, पच्चीस चार बार में, यहाँ पे होगा चार बटा बाईस बटा सात, अट्ठाईस बटा बाईस हो गया, one point six metre per second हो गया। समझा इस चीज़ को? ये पूछा हुआ क्वेश्चन, हमने कहा पाँच सेंटीमीटर रेडियस वाले एक पाइप में तेल दस लीटर पर सेकंड की दर से बढ़ रहा है, वेलोसिटी क्या है ऑयल का, तो ए भी कौन, ए भी बराबर D V by D T, pi square गुना भी वेलोसिटी है, एरिया है, दस लीटर पर सेकंड, लीटर को हमने चेंज कर दिया मीटर क्यूब में, सेंटीमीटर क्यूब है, दस पर माइनस छः मीटर क्यूब हुआ, माइनस छः तीन, दस पर माइनस तीन मीटर क्यूब हो गया लीटर में। तो दस करेंगे, दस गुना दस पर माइनस तीन भी निकाल लो, ये चूँकि सेंटीमीटर में था इसको मीटर में चेंज किया, पाँच गुना दस पर माइनस दो, तो भी निकालो, यहाँ पे निकाल दे, सॉल्व किया कितना आ गया हमारा one point six metre per second हमारा आ गया। विस्कोसिटी की कहानी यहाँ तक, इससे ज़्यादा इसमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं। एक थोड़ा सा इसमें, हाँ सॉरी, एक चीज़ में करना है कि बर्नौली का थ्योरम किसके सिद्धांत पे आधारित है, किसके संरक्षण पर आधारित है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, बर्नौली का प्रमेय।
ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नंबर सत्रह होगा कि बर्नौली का theorem, B E R N O U double L I S, Bernoulli का प्रमेय नाम है ना, किसके संरक्षण पे है? बहुत इंपॉर्टेंट, ढेरों बार पूछा, ढेरों बार। बर्नौली का प्रमेय किस पे है? एनर्जी कंजर्वेशन। किस पर है? एनर्जी कंजर्वेशन, ऊर्जा संरक्षण पर आधारित। किस पर है? ऊर्जा संरक्षण पर आधारित। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर अठारह, चलो इसकी कहानी खत्म, इसको रहने दो। तो देखो इसको थोड़ा, फिर देख लो थोड़ा सा। चलो ठीक है, थोड़ा सा रोटेशनल की तरफ बात करते हैं हम लोग। रोटेशनल में एक क्वेश्चन देते हैं कि जैसे दे देगा कि पतली छड़ है, एल लेंथ है, एल लंबाई की एक पतली छड़ है, रॉड है और एम उसका मास है, एम क्या है, द्रव्यमान है। तो कह रहा है कि यदि इसके केंद्र से होकर जाने वाली रेखा, इसके लिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है half one by twelve M L square होता है, याद रखना। ये आया हुआ क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट। इसमें डायरेक्ट फार्मूला तुमको पूछ देगा, डायरेक्ट पूछेगा यहाँ। एक क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात कर दें, ये तुम्हारा सर्कुलर रिंग की बात करते हैं, वृत्तीय छल्ला, सर्कुलर रिंग, इसको क्या कहते हैं? वृत्तीय छल्ला कहते हैं, वृत्तीय छल्ला। इसका जो सेंटर से होने वाला जो है ना, ये होता है moment of inertia half M R square होता है, याद रखना। एक और देखो, इसी में चल जो सर्कुलर डिस्क की बात कर दो, सर्कुलर डिस्क, तो डिस्क मतलब चकती होता है, इसका भी सेंटर की बात करेंगे ना इससे, तो ये होता है एम आर स्क्वायर। इतना याद रखो, तीन इसमें आता है, हाँ आता है। एक मन और कर रहा है तो ठोस गोला का कर दो, ठोस गोला का होता है two by five M R square. ठोस गोला का लिख ही लो, ठोस गोला का क्या होता है, सॉलिड स्फेयर, ठोस गोला का होता है two by five M R square, याद रखना। और खोखला गोला का टू बाई थ्री स्क्वायर। एक क्वेश्चन जो इसमें बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है वो क्वेश्चन है कि एक डिफरेंट डिफरेंट जैसे कि रिंग को, फिर ठोस गोला को, चकती को एक अनत तल से छोड़ा, पहले कौन पहुंचेगा, समझना यहाँ पे। इसको मिटा दो। क्वेश्चन नंबर उन्नीस था, बीस नंबर पे जा रहे हैं, क्वेश्चन नंबर बीस पे पहुंच रहे हैं। क्वेश्चन ट्वेंटी, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कह रहा कि पहले आनत तल से, माने इंक्लाइंड प्लेन, इंक्लाइंड प्लेन मतलब आनत तल, आनत तल से, जैसे मान लो आनत तल है, इसके फिगर से हम बना देते हैं, ये इसके ऊपर यहाँ से इसमें ठोस गोला दे दिया, चकती दे दिया, रिंग दिया, पहले कौन पहुँचेगा, तो इसके सिर से पहले कौन पहुंचेगा, इसको शायद याद रखो कि पहले कौन पहुंचेगा। तो इसके लिए एक फार्मूला, इसके लिए तुमको क्या करना पड़ेगा, पहुंचेगा यहाँ पे सर्प, ये, ये रह गया, ये सर्प को रिंग दे सकता है, क्या क्या दे सकता है, ठोस गोला दे सकता है, खोखला गोला दे सकता है, वृत्ताकार छल्ला दे सकता है, वृत्त चकती दे सकता है, कुछ भी दे सकता है। एक फार्मूला हम लिख देते हैं यहाँ पे, ये फार्मूला तुम याद कर जाना, टू जी एस बटा एक जोड़ आई बटा एम आर स्क्वायर, जिसका भी ज़्यादा होगा पहले पहुँचेगा, जिसका भी ज़्यादा होगा पहले पहुँचेगा, सीधी सी बात, समझ रहे हो ना। ये तुमको उसके लिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया याद रखना पड़ेगा। और अब तक में रोटेशनल मोशन में मोस्ट इम्पॉर्टेंट हम लिख दे रहे हैं यहाँ पे, मोस्ट इम्पॉर्टेंट, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए तुमको मोमेंट ऑफ इनर्शिया याद रखना पड़ेगा, तब जाके ये क्वेश्चन तुम्हारा बनेगा। ये इसलिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया याद रखना है कि टू जी एस एक जोड़ आई बटा एम आर स्क्वायर, जिसका वेलोसिटी सबसे ज़्यादा होगा वो पहले पहुंचेगा, जाहिर सी बात है ना। रोटेशनल मोशन में ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। मैंने बोला मोमेंट ऑफ इनर्शिया का क्वेश्चन, वही वृत्ताकार छल्ला, ये सुन लो, वृत्ताकार छल्ला, सर्कुलर रिंग या डिस्क या ठोस गोला सॉलिड स्फेयर, या फिर तुम्हारा हॉलो स्फेयर खोखला गोला, एक वो जो, जो छड़ है, लंबी छड़ एल लंबाई का और उसका मास दिया हुआ है, उसके सेंटर से होके जाता है तो एक बटा ट्वेल्व एम एल स्क्वायर, उसके साइड से जाता है तो वन बटा थ्री एम एल स्क्वायर। इतना क्वेश्चन कर दो, तो एकदम हंड्रेड परसेंट इसमें से एक क्वेश्चन यदि आना होगा तो इसी से आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा। फिर यहाँ पे हमने कहा कि कौन पहुँचेगा पहले, कन्फर्म क्वेश्चन होता है, आज तक का रिकॉर्ड है कि क्वेश्चन पूछता रहा है, लगातार पूछता रहा है इस क्वेश्चन को, इसलिए इसको इस फार्मूला को बेटे याद कर लो। टू जी एस बटा एक जोड़ आई बटा एम एल स्क्वायर, आई यहाँ मोमेंट ऑफ इनर्शिया जड़त्व आघूर्ण है, ये तुमको जड़त्व आघूर्ण याद रखना बहुत ज़रूरी होगा। और इसमें भी स्पेशलाइज कर देता है कि ठोस गोला, सिलेंडर और वृत्ताकार छल्ला, यही तीन में से आते रहता है, लगातार आते रहता है, इसको याद रखना, ये क्वेश्चन तुम्हारा खलास बन जाएगा क्वेश्चन, ठीक है। अब आगे की तरफ निकला फिर हम, चलो क्वेश्चन नंबर 21, साउंड की तरफ रुख करते हैं। क्वेश्चन 21, पहले एस एच एम पे चलते हैं तब साउंड की बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर 21, तो यहाँ पे अब साउंड की बात करेंगे तो सबसे पहले एक बात कर लेते हैं, बड़ा ही पॉपुलर, बड़ा ही इंटरेस्टिंग और खूबसूरत क्वेश्चन कि अनुप्रस्थ तरंग किस में उत्पन्न होता है। ट्रांसवर्स वेव, एकदम important, transverse wave produces in, अनुप्रस्थ तरंगें उत्पन्न होती हैं, क्वेश्चन रहेगा यहाँ पे, अनुप्रस्थ तरंग किसमें होता है, किसमें सीधा लिख देते हैं, समझ जाना इसको। तो पहला हमने कहा ठोस में, सॉलिड में, दूसरा हमने कहा द्रव में, लिक्विड में, और तीसरा हमने कहा उपर्युक्त दोनों में, बोथ, और चौथा हमने कहा इन, इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ this, confirmly दोनों में, याद रखना। क्वेश्चन नंबर इक्कीस पे, बाईस पे चले जाते हैं। इसमें क्या है कि लॉन्गिट्यूडनल वेव, अनुदैर्ध्य तरंग, लॉन्गिट्यूडनल वेव किस में पैदा होता है, इसको क्या कहते हैं हम लोग, इसको हम लोग कहते हैं अनुदैर्ध्य तरंग। ये हमारा याद रखना, ठोस में, द्रव में, गैस तीनों में होता है, ठोस में होता है, द्रव में होता है, गैस में। डिट्टो क्वेश्चन आ रहा है, आ रहा है क्वेश्चन। हमने कहा कि सॉलिड और लिक्विड में ट्रांसवर्स वेव पैदा होता है, सॉलिड लिक्विड गैस में तीनों पैदा, ये तीनों में अनुदैर्ध्य तरंग पैदा, पैदा होता है। एक और पूछ देगा कि अनुप्रस्थ तरंग का एग्जाम्पल जान ही रहे हो, सितार के तार में कसी हुई चार, जैसे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के तार की बात जब भी आएगी, सीधा याद रखना कि उसमें अनुप्रस्थ तरंग है। स्प्रिंग की बात आएगी, द्रव की सतह पे बात आएगी, हम जो बोल रहे हैं ध्वनि तरंग, ये सब बोलेगा तो किसमें उत्पन्न होता है, उस, उसका क्या नेचर है, उसका नेचर अनुदैर्ध्य तरंग, ठीक है। इसी में थोड़ा सा आगे बढ़ें क्वेश्चन नंबर तेईस की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेईस, साउंड के स्पीड पे, ध्वनि की चाल पर किसका प्रभाव नहीं पड़ता है? दाब का कोई प्रभाव नहीं पड़ता ध्वनि की चाल पर, याद रखना स्पीड ऑफ साउंड, ध्वनि की चाल, समझ रहा हो इंग्लिश वाले, स्पीड ऑफ साउंड, दाब का कोई प्रभाव नहीं, दाब नो इफेक्ट सीधे लिख देते हैं, दाब का कोई प्रभाव ही नहीं पड़ता है, याद रखो। तापमान बढ़ाने पे ध्वनि की चाल बढ़ती है, ताप बढ़ाएंगे, ताप बढ़ाएंगे तो चाल क्या होगा, स्पीड बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ाएंगे स्पीड बढ़ेगा, दाब बढ़ाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसमें क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन को हम डील करते हैं इसी में। आठ सौ उन्नीस डिग्री सेल्सियस आंसर पहले बोल दिया, तो इस चौबीस नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौबीस, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर कहेगा यहाँ पे कि किस तापमान पर ध्वनि की चाल एनटीपी पर जीरो डिग्री सेल्सियस का दूना होगा। आठ सौ उन्नीस, रट जाओ, रट जाओ इसको। एट which temperature, किस ताप पर ध्वनि की चाल, स्पीड ऑफ साउंड, ध्वनि की चाल एनटीपी पर, एनटीपी पर दूना होगा या दूनी होगी, दुगना होगा। याद रखना कि कितने टेम्परेचर पर साउंड का स्पीड एनटीपी पर मतलब जीरो डिग्री सेल्सियस पर दूना होगा। सीधा आंसर रखो, दूना की बात आ रही, रट जाओ इसको आठ सौ उन्नीस पे या दस सौ बिरानवे केल्विन पे, याद कर जाओ, रट लो, याद कर लो, आते रहता है, लगातार आता है क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पे जा रहा है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ पे देखो एक और क्वेश्चन, इसमें सीधा सा जो क्वेश्चन हमारा है, एक याद रखना तुम, आते रहता है, लगातार आता है, इसको हम दे रहे हैं, स्टार मार रहे हैं, स्टार स्टार स्टार, पाँच गो स्टार, पाँच स्टार मैंने मार दिया, तो भी मार सीधा हम कहेंगे कि फेज डिफरेंस, कलांतर, कलांतर यहाँ बोल रहे हैं, जैसे हम बोल रहे हैं त्वरण, एक मिनट, वेग, विस्थापन तथा वेग, विस्थापन तथा वेग, एक डाटा बना देते हैं। यहाँ पे हो कलांतर, इसको क्या कहते हैं, इसको कलांतर कहते हैं। तो सीधे बिना सोचे समझे पाई बाई टू, रट लो, रट लो इसको। ये हमारा क्या है, डिस्प्लेसमेंट है, डिस्प्लेसमेंट और वेग वेलोसिटी के बीच कलांतर पाई बाई टू। फिर आगे लिखते हैं, फिर लिखते हैं एक्सेलरेशन और वेलोसिटी, एक्स त्वरण तथा वेलोसिटी, ये भी लिख लो पाई बाई टू, रट लो।
फिर हमने कहा डिस्प्लेसमेंट और एक्सेलरेशन पाई, फिर लिख रहे हैं विस्थापन, डिस्प्लेसमेंट एंड एक्सेलरेशन, इसके लिए पाई। एकदम याद कर लो, डिट्टो कर लो, याद कर लो, आएगा आएगा। लिख दिया इसको। फिर से ध्यान देना, हमने कहा विस्थापन और वेग के बीच कलांतर कितना पाई बाई टू। फिर बोला हमने एक्सेलरेशन तथा वेलोसिटी के बीच कलांतर कितना पाई बाई टू। फिर बोलना डिस्प्लेसमेंट विस्थापन और त्वरण के बीच कलांतर कितना पाई, रट लो इसको बस। ये तुम्हारा क्वेश्चन नंबर पच्चीसवा आने वाला क्वेश्चन, इसमें से इसमें से याद कर जाओ, डिटो बार बार बोल रहे हैं, सामने में देखो कि क्वेश्चन तो लगेगा खड़े क्वेश्चन आया हुआ है। चलो आगे बढ़ें, इसी में फिर चल रहे हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस पे, क्वेश्चन twenty six, question number twenty six पे आ जा। ट्वेंटी सिक्स यहाँ कहता है कि क्लोज्ड ऑर्गन पाइप की मूल आवृत्ति, बंद ऑर्गन पाइप की मूल आवृत्ति, यहाँ लिखते हैं कि बंद आता है, बंद ऑर्गन पाइप की मूल आवृत्ति, बंद ऑर्गन पाइप की fundamental frequency, fundamental frequency of इसका क्लोज ऑर्गन, ये भी बटा फोर एल होता है। ये पूछ देगा कि इसकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या होती है बंद ऑर्गन नली की, we by four L, और ओपन का we by two two L अलग से बोल देते हैं। ओपन के लिए क्या होता है, ये ओपन के लिए हमारा भी बटा टू एल होता है, एल है हमारा, और क्लोज के लिए क्या होता है, भी बटा फोर एल। रट जाओ इसको। चलो इसके बाद आगे बढ़ें, इसमें देखो नेक्स्ट क्वेश्चन सत्ताईस पे जा रहे हैं, क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन, यहाँ जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, देखना इसको। ट्वेंटी सेवन की बात कर रहे हैं तो तुम्हारा ऑर्गन पाइप की बात मैंने की अभी। एक आता है इस टाइप का क्वेश्चन कि दिया रहेगा कि प्रगामी तरंग का डिस्प्लेसमेंट दिया गया है, ये तुमको कहेगा यहाँ पे प्रगामी तरंग मतलब प्रोग्रेसिव वेव दे देगा यहाँ पे, प्रोग्रेसिव वेव का विस्थापन या डिस्प्लेसमेंट देगा, का डिस्प्लेसमेंट दिया हुआ है y बराबर five sine zero point four x minus five t दे दिया ऐसा क्वेश्चन। बोलो कितना इंपॉर्टेंट है, तो हम बोलेंगे बहुत इंपॉर्टेंट।
तो यहाँ पे तुमको पूछ रहा है आवृत्ति क्या है, तरंग की आवृत्ति। ये पूछेगा तुमको तरंग की आवृत्ति क्या है या तरंग की फ्रीक्वेंसी। इस टाइप का क्वेश्चन इसमें कुछ भी पूछा जाता है। तरंग की आवृत्ति पूछ पूछा सकता है, एंगुलर फ्रीक्वेंसी पूछा जा सकता है, कुछ भी पूछा जा सकता है। एक काम करो, y बराबर हम यहाँ पे एक फॉर्मेट देते हैं, A sine K X minus omega T, omega T की जगह पे क्या है फाइव टी, यहाँ पर लिख दो ओमेगा टी बराबर फाइव टी, टी और टी कैंसिल कर दो। ओमेगा का क्या होता है टू पाई एन होता है, ये फाइव हो गया, और एन निकालोगे फाइव बटा टू पाई, यही इसकी आवृत्ति। याद रखना इसको, यही आवृत्ति, नोट कर दो, देख लो इसको। चलो फिर आगे चलें इसी में। तो साउंड की कहानी, जो इम्पोर्टेंट कहानी थी साउंड की, मैंने बताया। एक और थोड़ा सा याद रखना कि पिच तारत्व तो ऐसे फॉर्मल बोलते हैं, लिख नहीं रहे, छब्बीस क्वेश्चन बता दिया। पिच जो है तारत्व आवृत्ति पे निर्भर करता है, ज़्यादा आवृत्ति होगी तो पिच ज़्यादा होगा। अब हम आगे क्वेश्चन नंबर सत्ताईस पे जा रहे हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। तो ट्वेंटी सेवन पे जाओगे तो यहाँ पे सीधे हम हीट की तरफ सफ़र कर रहे हैं, हीट की तरफ चलो। हीट में सबसे पहले तुम एक काम करना, इसमें हीट ट्रांसफ़र और उसके पहले कन्वर्सन। जैसे हम कह रहे हैं कि तीस डिग्री सेल्सियस को केल्विन की बात कर रहे हैं, केल्विन में बदलो तो सीधा हमारा क्या होता है सी बटा फाइव बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा फाइव, फाइव काट दो, के बराबर हो जाएगा सी प्लस दो सौ तिहत्तर, यहाँ लिख दो thirty plus two seventy three, यहाँ पे लिख दो तीन सौ तीन केल्विन। ऐसा याद कर देना, तो इसको याद कर देना, कन्फर्मली याद कर देना। इसमें सेलेक्टेड सात आठ क्वेश्चन दे रहे हैं तुमको हीट। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की बात करें, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की बात करें, ट्वेंटी एट में देखना है कि हम क्या दे रहे हैं। ट्वेंटी एट में तुम्हारा क्वेश्चन आने वाला क्वेश्चन दे रहे हैं। क्वेश्चन कहेगा कि सीपी और सीवी की बात कर या डिग्री ऑफ फ्रीडम। यहाँ पे क्वेश्चन एक सिंपल तुमको दे देगा कि ऑक्सीजन का कि स्वतंत्रता की कोटि क्या है। स्वतंत्रता की कोटि मतलब ये डिग्री ऑफ फ्रीडम पूछ रहा है। इंग्लिश इसकी क्या है? इंग्लिश इसका है degree of freedom. Degree of freedom क्या है? तो डायटोमिक है, हम तीन लिख देते हैं, इसको याद कर जाना तुम। इसका फाइव होगा, डायटोमिक है। हम यहाँ पे एक मेंशन करते हैं कि यहाँ हम एफ लिखते हैं, समझ जाना डिग्री ऑफ फ्रीडम है। एफ लिखेंगे तो क्या है ये? डिग्री ऑफ फ्रीडम है हमारा। एफ लिख रहे हैं उधर, क्लियर नहीं हो पा रहा है क्या ये? देखो एफ हमारा है डिग्री ऑफ फ्रीडम। यहाँ पे हम लिखते हैं गैस लिख देते हैं कि मोनोएटॉमिक, डायटोमिक, पॉलीएटॉमिक। यहाँ लिखते हैं गैस, यहाँ लिखते हैं हम एक परमाणुक। यहाँ क्या लिख रहे हैं? एक परमाणुक, मतलब इसको कहते हैं मोनोएटॉमिक। क्या बोलेंगे इसको? याद रखना सीधा से, इसके लिए तीन होता है। अब फिर यहाँ पे चलना, हम द्विपरमाणुक बोल रहे हैं, यही दो याद रखना। द्विपरमाणुक, इसके लिए लिखना पाँच। और बहुपरमाणुक की बात करो, पॉलीएटॉमिक, बहुपरमाणुक, इसके लिए लिख देना तुम छः और सात। एक और इसमें ऐड करते हैं, इस दो के लिए गामा का बात कर रहे हैं, गामा की बात कर रहे हैं। गामा को देखना है कि गामा क्या होता है इसका। तो गामा में भी एक फार्मूला बना लेते हैं हम कि गामा का फार्मूला हमारा होता है वन प्लस टू बटा एफ। पहले के लिए कर दो वन प्लस टू बटा थ्री कर दो तो इसका वन पॉइंट सिक्स हो जाएगा, इसका वन पॉइंट फोर, इसका निकाल लेना। ये बहुत इंपॉर्टेंट पूछता है सी पी और सी पी दोनों में पूछेगा तुमको, इसको आराम से देखो, बनाओ। चलो ठीक है, आगे बढ़ें, मिटा रहे हैं इसको। ट्वेंटी, ट्वेंटी नाइन की बात कर रहे हैं हम लोग, twenty nine number question, twenty nine, twenty nine number question पे चलो। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, यहाँ पे फिर आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ पे आगे बढ़ने से हम लेटेंट हीट की बात कर रहे हैं कि एक सौ ग्राम बर्फ़ को जीरो डिग्री सेल्सियस पर सौ ग्राम पानी के साथ सौ डिग्री सेल्सियस के साथ मिला दिया जाता है। तो मिश्रण का ताप कितना है? तो दस डिग्री सेल्सियस। आने वाला क्वेश्चन, यहाँ क्या लिखा? सौ ग्राम जीरो डिग्री सेल्सियस पर सौ ग्राम बर्फ़ को किससे मिला दिया? सौ डिग्री सेल्सियस पर सौ ग्राम पानी के साथ मिला दिया। तो मिश्रण का ताप सीधा याद रखना, रट लो, टेम्परेचर ऑफ मिश्रण का ताप सीधा दस डिग्री सेल्सियस याद कर लो।
डिट्टो क्वेश्चन आना होगा तो लगातार आएगा। हमने क्या कहा, 100 ग्राम बर्फ को क्या किया, 100 डिग्री सेल्सियस पर 100 ग्राम पानी के साथ मिला दिया, तो मिश्रण का तापमान क्या होगा, 10 डिग्री सेल्सियस होगा। देख लो इस क्वेश्चन को, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा। फिर आगे की बात करें इसी में क्वेश्चन नंबर 30 की तरफ चल रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 30 की बात कर रहे हैं, 30 नंबर क्वेश्चन। 30 नंबर में सबसे ऊष्मा संचरण की सबसे तेज विधि, the fastest mode of transfer of heat, the fastest mode of transfer of heat, देखो ऊष्मा संचरण की सबसे तेज विधि, ऊष्मा संचरण की सबसे तीव्र विधि, सबसे तीव्र विधि की बात कर रहे हैं। ये हमारा क्या है, विकिरण, रेडिएशन, क्या बोलेंगे, रेडिएशन बोलेंगे। सबसे तेज विधि क्या है, रेडिएशन। इसको हिंदी में हम लोग क्या कहते हैं, इसको हिंदी में हम लोग विकिरण बोलते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर 30 पे जा रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 31 पे पहुंच रहे हैं, पहुंचे जा रहे हैं, पहुंचे जा रहे हैं, तुम लोग भी पहुंचे जाओ। Fastest mode of transfer of heat, ऊष्मा संचरण की सबसे तेज विधि कौन सी है, रेडिएशन है, द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। फिर यहाँ पे ये बोला जाता है कि एक रॉड है, यदि इसको श्रेणी क्रम में जोड़ा जाए, दो रॉड है, दो रॉड, दो छड़ है, एक का ये मेमोरी में रखो, एक की ऊष्मा चालकता के वन है, दूसरे की ऊष्मा चालकता के टू है। इन सीरीज यदि श्रेणी क्रम में जोड़ दें, इन सीरीज जोड़ दें तो इसका जो हमारा थर्मल कंडक्टिविटी होगी तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, तो सीधा से हो जाएगा टू के वन के टू बटा के वन प्लस के टू। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, सीरीज में यदि जोड़ देंगे तो हमारा यही आंसर आएगा और बड़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको हम लोग डिनाई नहीं कर सकते, ये भी आते रहता है, खास करके यही आता है कि श्रेणी क्रम में है दो रॉड तो क्या होगा उसका। क्वेश्चन नंबर 32 की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 32 इसमें दे देगा तुम्हारा कि आइसोथर्मल प्रोसेस का उदाहरण, आइसोथर्मल प्रोसेस, आइसोथर्मल प्रोसेस का एग्जाम्पल पूछ रहे हैं, समतापीय प्रक्रम, इसका क्या है, समतापीय प्रक्रम का एग्जाम्पल। जैसे बर्फ का पिघलना, मेल्टिंग ऑफ आइस, बर्फ का पिघलना, ये तुम्हारा क्या है, ये तुम्हारा समतापीय प्रक्रम। या पानी का बाष्प में परिणत होना। चलो और इसके लिए इस प्रक्रम में गैस की स्पेसिफिक हीट का जो वैल्यू होता है वो अनंत होता है। गैस के स्पेसिफिक हीट क्या होती है? अनंत होता है। दूसरा कहेगा साइकिल के टायर का फटना, बाइसिकल लिख दो, साइकिल के टायर का फटना बहुत इंपॉर्टेंट है। साइकिल के टायर का फटना, टायर का फटना, bursting of tyres of vehicle लिख दो सीधा। ये हमारा रुद्धोष्म प्रक्रम है, या क्या है? आइडियाबेटिक प्रोसेस। ये क्या है हमारा? आइडियाबेटिक प्रोसेस बोलो या रुद्धोष्म प्रक्रम बोलो इसको, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। समतापीय और रुद्धोष्म प्रक्रम, ये दोनों को कर दो। और लास्ट लास्ट में हीट इंजन की बात कर रहे हैं, अंत में हम हीट इंजन पे जा रहे हैं। हीट इंजन का एक क्वेश्चन कर देते हैं और आगे हम हीट लाइट की तरफ बढ़ेंगे। फिर क्वेश्चन थर्टी वन था तुम्हारा, थर्टी टू की तरफ जा रहे हैं। Thirty two, question number thirty two, ये हीट की बात कर रहे हैं। कर एक आदर्श मशीन एक सौ सत्ताईस डिग्री से सेल्सियस से छः सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस के बीच काम करता है। लिखते हैं कि एक आदर्श इंजन, आदर्श इंजन मतलब आइडियल इंजन का, ये कार्नो इंजन भी कभी-कभी कहता है। आइडियल इंजन एक सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस से छः सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस के बीच कार्यरत, के बीच कार्यरत है। ठीक है। कर एफिशिएंसी क्या है, दक्षता क्या है, क्या पूछी जा रही है इसकी दक्षता, तो याद रखना ईटा बराबर होता है वन माइनस टी टू बटा टी वन। टी टू जो होता है कम टेम्परेचर होता है, टी वन ज़्यादा टेम्परेचर होता है। यहाँ पे लिख देंगे वन माइनस टी टू कितना है, एक सौ सत्ताईस है, इसका लिख दो चार सौ, और टी वन हमारा छः सौ सत्ताईस है, ये नौ सौ लिख दो, ये हो गया नौ सौ माइनस चार सौ, पाँच सौ बटा नौ सौ गुना हंड्रेड परसेंट कर दो, इफिशियंसी निकल निकल लेगा ये पचास बटा नौ परसेंट हो जाएगा। ठीक है, एक सौ सत्ताईस से छः सौ सत्ताईस देख रहे हो यहाँ पे, ये एक सौ सत्ताईस हो गया, नौ सौ सत्ताईस, दो सौ तिहत्तर जोड़ो तो आठ सौ नौ सौ हो जाएगा, एक सौ सत्ताईस हमारा चार सौ हो जाएगा, तो नौ सौ माइनस चार सौ पाँच सौ बटा नौ सौ निकल गया। बस इसमें यही करना है, इससे ज़्यादा की ज़रूरत इसमें नहीं है, इतना कर दे इसमें हीट इंजन में। उसके बाद हम लोग थर्टी थ्री की तरफ लाइट की तरफ बढ़ रहे हैं। लाइट लो, प्रकाशित हो जाओ और भगवान करे कंप्लीट कर जाओ। चलो तैंतीस नंबर, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री।
क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री की बात कर रहे हैं। इसमें देखो थर्टी थ्री में अब सीधे लाइट की तरफ चल रहा है, सीधा यहाँ पे कह देगा लाइट में जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सात आठ क्वेश्चन लाइट में दे रहे हैं हम तुमको। तो सबसे पहला इसमें लाइट में, इसमें कहेगा कि लाइट क्या है, प्रकाश है, प्रकाश है पहला देगा कुछ, दूसरा ये विद्युत चुंबकीय तरंग है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ये क्या है हमारा ई एम वेव है। इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे हम लोग विद्युत चुंबकीय तरंग, यही हमारा लाइट। एक क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर की बात करते हैं, लाइट में ही कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। इसमें एक बता रहे हैं हम तुमको थर्टी फोर में कि कहा रहेगा कि, कि विचलन कोण, angle of deviation in a plane mirror, समतल दर्पण में, समतल दर्पण में विचलन कोण, किरण कितने कोण पे विचलित होगी, deviation in plane mirror, deviation in plane mirror, plane mirror कितना होता है, तो 180 डिग्री माइनस टू थीटा होता है। थीटा आई हो या आर हो, कभी कभी इसको ऐसे भी लिखते हैं कि 180 डिग्री माइनस टू आई लिख देंगे, या 180 डिग्री माइनस टू are, दो में से कुछ भी हम लिख देंगे यदि आपतन कोण दिया हुआ हो, और यदि अपवर्तन परावर्तन कोण दिया हुआ हो तो दो में से कुछ भी हम लिख देंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, इसमें छोटा छोटा क्वेश्चन, एक क्वेश्चन ऐसा दे दे कि यदि वस्तु मुख्य फोकस और पोल के बीच हो तो इमेज कैसा बनेगा। यदि वस्तु, यहाँ लिखते हैं, यदि वस्तु एफ तथा माने मुख्य फोकस तथा ध्रुव के बीच हो, पोल के बीच हो, तब इमेज, इमेज मतलब प्रतिबिंब कैसा बनेगा, ये क्या लिखोगे, ये हमारा काल्पनिक सीधा और आवर्धित, क्या लिखेंगे यहाँ पे, ये बनेगा हमारा काल्पनिक, फिर बनेगा सीधा, फिर बनेगा हमारा आवर्धित। इसको इंग्लिश में जान लो, इंग्लिश हमारा है इमेजिनरी, इरेक्ट एंड मैग्नीफाइड। ये क्वेश्चन पूछता है, एक मैंने हिंट किया है तुमको पढ़ने के लिए, मिरर से संबंधित जो नेचर होता है ना उसको याद कर जाना, ये ज़रूरी चीज़ है, इसको याद कर जाइएगा। और लाइट को मैंने शुरू किया और कल मॉर्निंग के क्लास में हम पूरा ट्वेल्व का आपको इम्पोर्टेंट दे देंगे। जो मैंने प्रॉमिस किया था वो हम निभा रहे हैं, तो भी प्रॉमिस करो कि तुम सेलेक्ट करके आओ। If you make a promise keep it. ठीक है, उसी ढंग से हमने इसको बताया है। Most important most expected question for twenty fourth.
चौबीस तारीख के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। मैं हम मेहनत कर रहे हैं तुम्हारे लिए, तू भी मेहनत करो और कन्फर्म ईश्वर सफलता दिलाएंगे निश्चित रूप से। सदा हम आपके काम आएंगे, साथ दो और हम कन्फर्म आपके साथ, ठीक है। और मैं आज रात में आपको वीडियो दे रहा हूँ, सच बता रहा हूँ, रात के ग्यारह बज रहे हैं और लगातार मैं वीडियो देता रहा आपका। और कोशिश करो कि सफल हो जाओ, मैं हर हमेशा तुम्हारे साथ। ओके, आज के लिए bye bye, good luck. Morning मिल रहा है फिर वीडियो के साथ, ट्वेल्व के वीडियो के साथ। मुख्य क्वेश्चन पच्चीस से तीस क्वेश्चन ट्वेल्व का देंगे और उसी में से आने की संभावना होगी, ठीक है। Good night, all the best.